Hello friends, welcome back to step by step study. कैसे हो आप सब? मैं हूं स्वाति और स्वागत करती हूं आप सभी का अपने प्लेटफॉर्म पे। तो आज की वीडियो का टॉपिक है, जैसे कि मैंने पहले डिस्कस किया था कि जो दो स्कीम मोदी जी ने लॉन्च करी थी 2021 में अभी अभी, तो उसकी दूसरी स्कीम जो है INTEGRATED BANK OMBUDSMAN SCHEME, ये 2021 ये स्कीम है क्या, इसके बारे में मैं आपको पूरा डिटेल से इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। वीडियो थोड़ी सी बड़ी होगी बिकॉज़ मैंने इसमें पूरा एक्सप्लेन करा है OMBUDSMAN क्या होता है और किस टाइप की कंप्लेंट्स आप उसमें कर सकते हो, कैसे कंप्लेन कर सकते हो, तो थोड़ी सी बड़ी होने वाली है। हो सके तो अपना स्पीड बढ़ा के इस वीडियो को तब देखें। ऑल राइट, चलिए चलते हैं, फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। First of all, what is a banking ombudsman scheme? ये स्कीम है क्या बेसिकली? ये एक तरीके का फॉरम है जहाँ पर बैंक कस्टमर्स अपनी कस्टमर जो कंप्लेन है वो दर्ज करा सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल देखिए, कई बार क्या होता है, OMBUDSMAN का ज़रूरत क्यों पड़ी, OMBUDSMAN क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको भी ये भी समझाऊंगी इसमें, और थोड़ा सा ब्रीफ में हम पहले ये पढ़ लेते हैं। देखिए, आपने कोई ऑनलाइन पेमेंट करी और आपने देखा कि वो पेमेंट में पैसे कट गए हैं, पर जहाँ पर आपने पेमेंट करी है आपके पैसे कट चुके हैं पर उनके पास रिसीव नहीं हुए। आपने बैंक को कंप्लेन करी कि ऐसी ऐसी बात है, मेरे अकाउंट से पैसे कट चुके हैं लेकिन जहाँ पर मैंने पेमेंट करी है वहाँ पर रिसीव नहीं हुए हैं। तो उस केस में अगर आपको लगता है कि बैंक आपको अच्छे से रिप्लाई दे रहा है तो ठीक है, आप करेंगे क्या उसके बाद में, जिस भी बैंक से, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने एसबीआई से पेमेंट करी है, अपना गेटवे था जो भी था आपका गेटवे, एसबीआई से, एसबीआई बैंक से पेमेंट करी है आपने, वहाँ से क्या हुआ, आपके एसबीआई के अकाउंट से पैसे कट गए, राइट। अब पैसे कटने के बाद में आपने देखा कि वहाँ पर पेमेंट नहीं हुई है, तब आप क्या करेंगे, तब आप वहाँ पर टोल फ्री नंबर दिया होता है हर एक बैंक का, आप उसमें कॉल करेंगे, आप वहाँ पर इन्फॉर्म करेंगे। अगर वहाँ से भी आपकी कंप्लेन का रेजोल्यूशन नहीं होता तो वो आपको और अपने हायर ऑफिशियल्स का नंबर देते हैं, तो फिर वहाँ जाके आप कंप्लेन करेंगे। अगर इन मीन वाइल जब इन बैंक्स के पास में जा जाके जितना ऊपर हायर ऑफिशियल्स तक आप पहुँच जाते हैं और आपका तब भी आपकी कंप्लेन का रेजोल्यूशन नहीं निकलता या फिर वो रिज़ॉल्व करते हैं और आप उस आंसर से सेटिस्फाइड नहीं होते हो, तो आपको ज़रूरत पड़ती है BANKING OMBUDSMAN SCHEME की या फिर BANKING OMBUDSMAN की। अब ये BANKING OMBUDSMAN क्या करते हैं, अगर आप एक महीने तक आपकी जो कंप्लेन है, अगर एक महीने तक आपको एक सेटिस्फाइड आंसर नहीं मिलता और या फिर ऐसा होता है कि आप सेटिस्फाइड नहीं होते, तो आप कंप्लेन कर सकते हैं आरबीआई के वहाँ पर जाके BANKING OMBUDSMAN के पास। ऑल राइट, अब ये जो स्कीम रही है ये कौन, कौन से सेक्शन के अंडर इंट्रोड्यूस करी गई है, तो it was introduce under section 35 A of the constitution. तो ये आपको याद रखना है कि कौन से सेक्शन के अंडर थी ये स्कीम, 35 ए।
दूसरा आपको याद रखना है कौन से एक्ट के तहत ये स्कीम लागू करी गई थी? Banking regulation act 1949 by RBI with effect from 1995। आ तो ये 1995 में ही गई थी, लेकिन आप हमने जो ये 2021 में ही क्यों इसके बारे में डिस्कस करा है ये मैं आपको आगे जाके वीडियो में बताने वाली हूँ। All right, next thing is right now banking ombudsman scheme जो थी 2006 में, it was amended up to July 1 2017 as in operation. सबसे पहली जो अमेंडमेंट हुई थी इसमें 2006 में हुई थी, अच्छे से जो लागू हुई थी OMBUDSMAN SCHEME वो 2006 में हुई थी। उसके बाद जो OMBUDSMAN जो ये अमेंडमेंट हुई है वो हुई है 2017 में। ऑल राइट, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, जिन भी बैंक्स के पास 10 से ज़्यादा ब्रांचेज होती हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल कोई एसबीआई का ही ब्रांच है, एसबीआई बैंक है, इसकी 10 से ज़्यादा ब्रांचेज हैं, मोर देन 10। जिन भी बैंक्स की मोर देन 10 ब्रांचेज होती हैं उनको एक OMBUDSMAN बनाना पड़ता है। OMBUDSMAN का मतलब क्या है? What is this OMBUDSMAN? इसका मतलब होता है लोकपाल। ठीक है, अब ये लोकपाल को कैसे समझेंगे हम, देखिए। फॉर एग्ज़ाम्पल एक स्कूल है आपका, कोई भी एबीसी स्कूल है, राइट, इसकी 10 ब्रांचेज हैं, एक यहाँ पर खुली हुई है दिल्ली में, राइट, एक फरीदाबाद में खुली हुई है इसकी ब्रांच, एक नोएडा में खुली हुई है और एक आपकी इसी तरीके से टोटल कुछ ब्रांचेस हैं, टोटल 10 ब्रांचेस हैं इस एबीसी स्कूल की। अब क्या बोलता है आरबीआई कि आपको जिस भी ब्रांच बैंक की 10 से ज़्यादा ब्रांचेस हैं या फिर जित-, जिस भी स्कूल की 10 से ज़्यादा ब्रांचेस हो गई हैं उनको एक OMBUDSMAN की ज़रूरत है। फॉर एग्ज़ाम्पल इन 10 ब्रांचेस के लिए एक एक OMBUDSMAN होगा, राइट। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे इसकी 10 से ज़्यादा ब्रांच हो गई तो एक OMBUDSMAN हमने मतलब कि जैसे आप लगा लो कि एक स्कूल है, वहाँ पर पहले आपकी क्लास टीचर होती है, फिर ऊपर क्या आते हैं आपके स्कूल के टीचर्स, ठीक है, और उसके बाद क्लास टीचर के बाद क्या आते हैं आपके पूरे विंग का जो देखता है, पूरे विंग का हेड, विंग के हेड के बाद आता है आपका और सबसे बड़ा हेड, राइट, और फिर उसके बाद आती हैं आपकी, अ, प्रिंसिपल, उसके नीचे होती है वाइस प्रिंसिपल। ऑल राइट, तो वाइस प्रिंसिपल और प्रिंसिपल आप इसी तरीके से समझ जाइए कि ये होता है आपका प्रिंसिपल। अब एबीसी स्कूल की सो एंड सो ब्रांचेस हैं, 10 ब्रांचेस, तो वो कहते हैं कि ये 10 प्रिंसिपल्स तो हमारे पास हैं ही हैं, हेड तो हैं ही, लेकिन इन 10 प्रिंसिपल्स के ऊपर भी एक हेड होना चाहिए जो इन 10 प्रिंसिपल्स को भी देखे, इनको रूल करे। तो वही चीज़ आरबीआई में लागू कर गई है कि जिस भी बैंक की 10 से ज़्यादा ब्रांचेज हैं उनको चाहिए एक बैंक OMBUDSMAN जो कि होता है लोकपाल। लोकपाल का मतलब क्या है? लोक प्लस पाल, that is जनता का पालन करने वाला इज लोकपाल, जो देखता है जनता के ग्रीवियंसेस को, जो बैंक फेल हो जाते हैं एड्रेस करने में उनको, या फिर बैंक फेल हो जाते हैं एक अपनी आ, एक सेटिस्फाई करने में कस्टमर को, तो कस्टमर जाता है OMBUDSMAN के पास में। ठीक है, अब किस तरीके की कंप्लेन होती हैं, पहला मैंने आपको बता दिया। दूसरी कंप्लेन ये, फॉर एग्जांपल आप गए, आपने एटीएम से पैसे निकाले, राइट। अब एटीएम से जिस टाइम आप पैसे निकालते हो तो पावर चली जाती है या फिर कोई भी टेक्निकल फॉल्ट उसमें हो जाता है मशीन में, पैसे नहीं निकलते, लेकिन आपके अकाउंट से वो डेबिट हो जाते हैं। अकाउंट से डेबिट हो गए। अब उसमें क्या हुआ, आपने कंप्लेन करी बैंक के पास कि ऐसे ऐसे मेरे, मेरे साथ ये हुआ है, टेक्निकल फॉल्ट हो गया था जिसकी वजह से मेरे पैसे नहीं निकले, बट डेबिटेड दिखा रहा है। अब बैंक जो है आपका वो इस बात को नहीं मान रहा, वो बोलता है कि नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता, आपके उसमें डेबिट हुए हैं और आपके पास पैसे आ गए हैं, आप झूठ बोल रहे हो। और उस टाइम पे आपके पास कोई प्रूफ भी नहीं होता, या फिर आप ये लगा लो आपने दस हज़ार निकाले हैं, पाँच हज़ार ही निकले हैं टेक्निकल फॉल्ट की वजह से, कटे दस हज़ार रुपये हैं, राइट। तो उसमें क्या है, जब कैमरा में दिखेगा तो दिखेगा कि आपने पैसे कलेक्ट करे हैं वहाँ से, बट ये नहीं दिखेगा कि कितने पैसे कलेक्ट हुए हैं। ऐसे केस में, ऐसे केस में जब बैंक जो है एक सेटिस्फैक्ट्री रिप्लाई नहीं देता या फिर चाह के भी मदद नहीं कर पाता because वो ट्रस्ट इश्यूज आ जाते हैं, तब हम क्या करेंगे, इस OMBUDSMAN के पास जाएँगे ताकि ये रेजोल्यूशन निकाल सके हमारे उसका। दूसरा, कोई भी पेमेंट हो, कोई भी आपका कभी चेक बाउंस हो जाए या फिर आपके खाते में ऑटोमेटिकली पैसे कट जाएं या फिर कोई इस तरीके की चीज़ें जब आपके साथ होती हैं बैंकिंग से रिलेटेड कोई भी चीज़, तो हम जा सकते हैं OMBUDSMAN के पास में, जब हमारे बैंक के से हमें कोई सेटिस्फैक्ट्री रिप्लाई नहीं मिलता within a month. All right, चलिए आगे चलते हैं। What is the banking ombudsman? अब ये देखिए, ये जो बैंक, जो बैंकिंग OMBUDSMAN योजना है, जो ये स्कीम है, ये योजना बैंक ग्राहकों द्वारा प्रदान की जाने वाली कुछ सेवाओं से संबंधित शिकायत के समाधान के लिए एक सस्ता और त्वरित मंच है। यहाँ पैसे नहीं लगते और जल्दी कार्रवाई भी होती है। यहाँ पर पैसे भी नहीं लगते हैं और जल्दी कार्रवाई भी हो जाती है आपकी। All right, so banking ombudsman क्या होता है? ये एक सीनियर ऑफिशियल होता है जो आरबीआई के द्वारा अपॉइंट किया जाता है to redress the customer complaints against deficiency of certain banking services covered under the ground of complaint specified under clause 8 of Banking Ombudsman Scheme 2006. ये आपको बहुत ज़्यादा याद रखना है कि बैंकिंग OMBUDSMAN SCHEME ये वाली पहली अमेंडमेंट आई कब थी, ये 1995, लेकिन लागू जो वैसे हुई थी ऑफिशियली ये 2006 से, तो ये आपको याद रखना है बैंकिंग OMBUDSMAN SCHEME 2006। दोबारा से अमेंडमेंट कब हुई थी इसकी? दोबारा अमेंडमेंट हुई थी इसकी जुलाई 1 2017 में।
दूसरा हमने क्या पढ़ा था यहाँ पर, आपको एक्ट याद रखना है कि ये एक्ट कौन सा था। एक्ट था आपका बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। ये दो क्वेश्चंस हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा, ये स्कीम के लिए आर्टिकल कौन सा था, सेक्शन कौन सा है, इसमें कौन सा सेक्शन लगा था, it was introduced under which section 35 A. Question one यहाँ से बनेगा, क्वेश्चन टू यहाँ से बनेगा। Third question is banking ombudsman scheme 2006 amended up to July 1 2017 is in operation. 2017 में लास्ट अमेंडमेंट हुई थी इसकी। तीसरा क्वेश्चन आपका यहाँ से बनेगा। ऑल राइट, आगे चलते हैं। तो ये आपने देख लिया है कि ये क्या होता है कि बैंकिंग ओम्बड्समैन का काम होता क्या है। ये एक सीनियर ऑफिशियल है जो रिजर्व बैंक के द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा अपॉइंट किया जाता है ताकि वो कस्टमर्स की कंप्लेंट्स को सुन सके। जो भी डेफिशिएंसी हमारे बैंकिंग सिस्टम में आ गई है, आ जाती है आगे, या फिर कोई भी चीज़ होती है जो बैंक हमें सेटिस्फाई नहीं कर पाते कस्टमर को, या फिर बैंक्स के साथ कोई हमारी प्रॉब्लम हो जाती है, तो उस चीज़ को सॉल्व कराने के लिए ओम्बड्समैन होते हैं। ऑल राइट, चलिए कौन कौन से बैंक्स कवर होते हैं तो ये देखेंगे हम। अब यहाँ पर पहली मैं आपको यहाँ से एक थोड़ा सा इसका हिंदी बता दूँ कि ओम्बड्समैन की हिंदी क्या है। देखिए, यह भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा नियुक्त एक वरिष्ठ अधिकारी होता है जो बैंकिंग लोकपाल योजना 2006 खंड 8 के तहत निर्दिष्ट शिकायत के आधार पर कवर की गई कुछ बैंकिंग सेवाओं में कमी के खिलाफ ग्राहकों की शिकायतों का निवारण करता है। ठीक है, समझ आई हिंदी? जो बच्चे हिंदी के हैं आई होप आपको हिंदी समझ में आई होगी। अब आगे क्या है इसमें, banking ombudsman can receive and consider any complaint regarding to number of deficiencies related to bank operation including internet banking. कैसा भी ऑपरेशन हो, देखिए इंटरनेट बैंकिंग से लेकर आपका ऑफलाइन जो भी आप पैसा निकालते हैं या फिर कोई इंटरनेट बैंकिंग में कोई प्रॉब्लम आती है तो वो जो आपकी प्रॉब्लम है वो एड्रेस करता है ये बैंकिंग ओम्बड्समैन। एट प्रेजेंट पंद्रह ओम्बड्समैन जो हैं वो अपॉइंट किए गए हैं आरबीआई के द्वारा to settle the complaints and their as and they are appointed in state capitals. वो अपॉइंट हुए हैं स्टेट कैपिटल्स में। So RBI has mentioned a large number of service deficiencies by banks to customers where customers can approach the ombudsman through a complaint. अब क्या होता है इसमें कि सबसे पहली चीज़, इसमें कौन-कौन से बैंक्स हैं जो इंक्लूडेड रहते हैं जिनकी कंप्लेंट्स ओम्बड्समैन सुनता है। तो ये है एक तो All scheduled commercial bank, regional rural banks, ठीक है, then we have scheduled primary cooperative banks are covered under this scheme. तो जो भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हो गए जैसे कि S B I, P N B, इन सब की कंप्लेन सुनता है। दूसरा प्राइवेट बैंक हो गए जैसे H D F C, I S C, ये सब हो गए। फॉरेन बैंक हो गए, फॉरेन बैंक कौन कौन से, जैसे कि आपके एच एस बी सी, ठीक है, इस तरीके के बैंक। और सरकारी बैंक, सरकारी बैंक होते हैं उनकी भी कंप्लेन सुनता है, उनके कस्टमर्स की भी कंप्लेन ये सुनता है। ऑल राइट, तो ये होता है बैंकिंग OMBUDSMAN. जब आपका सिस्टम फेल हो जाए, फॉर एग्जांपल आपने कोई चेक जमा कराया है वो बाउंस हो जाए, या फिर आपने किसी को चेक दिया है वो बाउंस हो जाए, खाते में आपके पैसे हैं पर वो बाउंस हो रहा है, या फिर आपके खाते से ऑटोमेटिकली पैसे कट गए हैं और आपको पता है आपके खाते में पैसे थे एक महीने पहले तक, आपने कोई भी चीज़ विड्रॉ नहीं करी है, लेकिन बैंक क्या दिखा रहा है कि आपने कुछ टाइम पहले ही ट्वेंटी लाख रुपीज़ अपने अकाउंट से विड्रॉ करे हैं, बट वो विड्रॉ आपने नहीं करे। ऐसे केस में बैंक जो होता है वो क्या करता है कि आपको बोलेगा कि नहीं आपने विड्रॉ करे हैं, और अगर आपका कहासुनी हो जाती है उस टाइम पे, आप क्या करेंगे, जो टोल फ्री नंबर है उस पर कॉल करेंगे, फिर वहाँ से वो अगर वहाँ से भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो ऊपर ऑफिशियल से बात करेंगे। जब इतना सब कुछ करके भी आपको एक सेटिस्फैक्ट्री रिप्लाई नहीं मिलेगा बैंक से, या फिर कह सकते हैं कोई रेजोल्यूशन बैंक की साइड से नहीं आएगा एक महीने तक, जब एक महीना हो जाए उसके बाद में आप जो है इस OMBUDSMAN को कंप्लेन कर सकते हैं। वो हम आगे डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हम कंप्लेन कर सकते हैं OMBUDSMAN को। तो सरकारी बैंक जो होते हैं आपके, that is government banks, तो इसमें पीएसएल जो होती है एसेट, पीएसएल की जो एसेट होती है वो पचहत्तर परसेंट होती है। All right, schedule prime cooperative banks की। चलिए आगे चलते हैं। Source of banking ombudsman. Under the amended, uh, amended scheme, customer would also be able to lodge a complaint against a bank for its non-adherence to RBI instructions with regard to mobile banking, electronic banking services in India. जैसे कि हमने पहले भी बात करी थी, कोई भी, कोई भी अगर समस्या हो मोबाइल बैंकिंग से रिलेटेड, इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग से रिलेटेड, डिजिटल बैंकिंग से रिलेटेड, तो वो आप एड्रेस कर सकते हैं, OMBUDSMAN को कंप्लेन कर सकते हैं। Right. As per amendment, the pecuniary jurisdiction of banking ombudsman to pass an award. See, award मतलब अगर मान लो हमने कंप्लेन करी OMBUDSMAN को और OMBUDSMAN ने कोई हमने उस पर केस कर दिया, राइट, बैंक पे केस कर दिया है कि इस तरीके से बात है, तो आप दस लाख से बीस लाख रुपए के लिए एलिजिबल होते हो, इतना भी आपको मिल सकता है अगर आप अपना पॉइंट रखने में ठीक रहे। समझ आ गया?
Compensation not exceeding one lakh can also be awarded by the banking ombudsman for the loss of time, expenses incurred uh, is as also harassment and mental anguish. अब देखिए, हम बार बार कंप्लेन करते हैं, राइट, और वो जो बैंक वाले हैं वो हमें लताड़ देते हैं। अब हमारा टाइम इतना कीमती है कि हम बार बार उनको कंप्लेन नहीं करेंगे। दिन में हम दस बार उनको कॉल मिला रहे हैं और दस बार वो वही जवाब दे रहे हैं, या फिर बार बार हमें परेशान कर रहे हैं, या फिर हमें मेंटल एग्नी हो रही है उस चीज़ से, या फिर हमारी हरासमेंट करी जा रही है। और उन्होंने देखा, OMBUDSMAN ने ये फाइंड किया कि गलती बैंक की है और हमारी नहीं है। उस केस में ये ऐसा भी हो सकता है मेंटल हैरेसमेंट के केस में, या फिर हमारा टाइम लॉस हुआ इस केस में, या फिर मेंटल एग्विश, ये सब के केस में हमें एक लाख तक जो है हमें कंपनसेशन भी मिल सकता है। और उससे ऊपर जो मैंने लिखा है वो ये है कि अगर हमारा कोई इस तरीके का बड़ा केस फंस गया है जहाँ पर हमें पता है कि हमारी गलती नहीं है, ऐसे केस में अगर हमारा केस सही निकलता है तो 10 से 20 लाख तक के कंपनसेशन के लिए भी हम लायबल होते हैं by an ombudsman. All right, आगे चलते हैं। सो, मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, आ, ये इम्पॉर्टेंट है। कभी भी आप पैसे निकालते हैं और डिजिटली, ठीक है, कोई भी ट्रांजैक्शन हो रही है और आपको लग रहा है बीच में ट्रांजैक्शन रुक गई है और आपके पैसे कट गए हैं लेकिन वहाँ तक नहीं पहुँचे हैं, ऐसे केस में फाइव डेज़ के बाद आपको जब पैसे मिलेंगे, आपके बैंक में पैसे आएँगे वो वापस, तो हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ ऐड होते रहेंगे पर डे। समझ में आ गया? फॉर एग्ज़ाम्पल ट्वेंटियथ को मैंने पेमेंट करी है और ट्वेंटियथ को जब पेमेंट हो रही थी तो बीच में ही कोई टेक्निकल फॉल्ट आ गया, मेरे बैंक से पैसे कट गए, बैंक से पैसे कट चुके हैं, लेकिन वहाँ तक जो रिसीवर है यहाँ पर, इस रिसीवर के पास पैसा पहुँचा ही नहीं। ऐसे केस में जब ट्वेंटी फिफ्थ डे होगा, ट्वेंटी फाइव डेज़ मतलब पाँच दिन बीत जाएँगे, तो ट्वेंटी सिक्स्थ डे से हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ इसमें ऐड होते रहेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने कितने की हंड्रेड रुपीज़ की ट्रांजैक्शन करी थी, हंड्रेड रुपीज़ दिए थे, पर हमने क्या देखा कि पाँच दिन के बाद भी पेमेंट वहाँ पर नहीं पहुँची है, तो अगले दिन दो सौ रुपये, उसके अगले दिन तीन सौ, चौथे दिन चार सौ, और इसी तरीके से हमारे बैंक में वो पैसे आएँगे इतना सौ सौ रुपये बढ़ के। और यही केस एटीएम वाले में भी होता है। अगर एटीएम में कुछ गड़बड़ी हो जाती है और पाँच दिन तक कोई रेजोल्यूशन नहीं निकलता, पाँच दिन तक हमारे बैंक में पैसे नहीं आते, तो हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ ऐड होके ही हमारे बैंक में वो पैसे आते हैं। ऑल राइट, तो चलिए देखते हैं कि कितने ऑफिसेज़ हैं हमारे पास बैंकिंग OMBUDSMAN के।
हमारे पास, हमारे यहाँ पर 22 offices are there of banking ombudsman in India. Delhi में तीन हैं, बॉम्बे में दो हैं। जीएम और सीजीएम जो होते हैं इनके, वो अपॉइंट करते हैं आरबीआई। दूसरा टेन्योर तीन साल का होता है इनका। अगर आपसे पूछें कि बैंकिंग ओम्बुड्समैन का टेन्योर क्या है तो थ्री इयर्स। इसको कौन अपॉइंट करता है तो आरबीआई अपॉइंट करता है। ये एक क्वेश्चन है, यहाँ से टेन्योर एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, यहाँ से भी पूछ सकते हैं बट इतना इम्पोर्टेंट ये नहीं है। तो ये सब करते क्या हैं? To listen the complaints of all schedule commercial banks, regional rural banks, schedule primary cooperative banks. Ombudsman जो होता है, it shall send to the governor of RBI a report on thirtieth June every year. अब हमारे यहाँ पर क्या होता है कि जो महीना होता है वो थर्टीएथ अप्रैल पे होता है, राइट? तो यहाँ फर्स्ट अप्रैल से होता है, बट इधर बैंकिंग को जो इनको जो एक रिपोर्ट सबमिट करनी पड़ती है ओम्बुड्समैन को, गवर्नर को ऑफ आरबीआई को एक रिपोर्ट सबमिट करनी पड़ती है अपनी, वो करनी पड़ती है thirtieth of June every year कि कितने केसेस आए हैं, ऐसे कितने फ्रॉड केसेस थे, ऐसे कितने केस थे जो हमने सॉल्व करे हैं। तो उसकी पूरी रिपोर्ट बना के जितने भी ये रीजनल रूरल बैंक्स हैं, कमर्शियल बैंक्स हैं, शेड्यूल प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, इन सब की एक कलेक्टिव रिपोर्ट बना के थर्टीएथ जून को हर साल वो देते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है का जो आरबीआई का काउंटिंग ईयर है वो कब से कब तक होता है, तो मैं आपको बता दूँ फर्स्ट जुलाई से लेकर थर्टीएथ जून ये होता है आरबीआई का काउंटिंग ईयर, अब से लेकर अब तक, ठीक है। एक जुलाई से तीस जून तक आरबीआई का काउंटिंग ईयर होता है। तो ये थोड़ा सा हमारे उससे अलग होता है, तो ये आपको याद रखना है। When to complain to a banking ombudsman, तो ये आपको पता है कि आप कंप्लेन कब कर सकते हैं ओम्बुड्समैन के पास में, जब आपके पास जो रिप्लाई रिसीव हुआ है बैंक से within a period of month after a bank concern has receive the payment और if the complainants is not satisfied by the reply, right. मतलब कि अगर एक महीने तक, मतलब एक महीने के बाद ही आप इसमें कंप्लेन कर सकते हैं, एक महीने से पहले नहीं कंप्लेन कर सकते। अगर एक महीने तक कोई आपके पास रिप्लाई नहीं आया है, सेटिस्फैक्ट्री रिप्लाई नहीं आया है बैंक की तरफ से, या फिर बैंक फेल हो जाती है आपकी इशू को रिजॉल्व करने में, तो आप ओम्बुड्समैन को कंप्लेन कर सकते हैं। और अगर आप सेटिस्फाइड नहीं होते तब भी आप ओम्बुड्समैन को कंप्लेन कर सकते हैं। All right.
किसकी कंप्लेन कंसिडर नहीं करी जाएगी बाय एन ombudsman? वो उसकी नहीं करी जाएगी the one who has not approach the bank for redressal of his grievance first. मतलब कि अगर बैंक ने पहले इनको अप्रोच कर दिया और आपने अप्रोच नहीं करा है अपनी कंप्लेन के लिए पहले, तो आपकी कंप्लेन मान्य नहीं होगी। दूसरा, subject matter of complaint is pending for disposal. क्या मतलब है इसका कि आपने कंप्लेन कर दी है लेकिन वहाँ से इशू आ रहा है पेंडिंग का, कि अभी पेंडिंग है आपकी और इशू रिजॉल्व हो जाएगा, तब भी आपकी जो कंप्लेंट है वो कंसिडर नहीं करी जाएगी। तो ये बहुत ही प्रॉब्लम वाली बात है कि बैंक जो है आपको पेंडिंग में डाल सकते हैं, तो आप इसमें कंप्लेंट वहाँ पर नहीं कर सकते हो इस केस में। तो ये भी होता है कई बार कि एक बड़ा इशू हो जाता है और ये आपको पेंडिंग में डाल देते हैं कि भाई आपकी कंप्लेंट अभी पेंडिंग में है। तो उस पेंडिंग में वो क्या दिखाते हैं कि जब ये पेंडिंग का केस चल रहा होता है कि हम आपके इशू को रिजॉल्व कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं। जस्ट लाइक जब आप टेलीफोन में कंप्लेन करते हो ना अपने मोबाइल फ़ोन से अपने नेटवर्क इश्यूज़ की, तो वो पेंडिंग में डाल देते हैं आपकी कंप्लेन को। तो ऐसे में पेंडिंग में जब वो अपर हायर ऑफिशियल देखता है कि क्या कंप्लेन को इस इन्होंने देखा है, जो कस्टमर की कंप्लेन को देखा है या नहीं, तो उसमें क्या दिखाते हैं, पेंडिंग इशू का मतलब होता है वो दिखा देते हैं कि अभी पेंडिंग है। पेंडिंग का मतलब कि उस पर वर्क चल रहा है, और ऐसे पेंडिंग एक एक दो दो साल तक, तीन तीन साल तक भी डाल देते हैं मैटर्स को। तो ये मेरे खुद के साथ एक पर्सनल एक्सपीरियंस है जो हुआ है, तो इसीलिए मैं आपको बता सकती हूँ कि इस तरीके से चीज़ें होती हैं। तीसरा, कब आप कंप्लेन नहीं कर सकते, जैसे कि आप किसी कोर्ट वगैरह में चले गए, कंज्यूमर कोर्ट वगैरह में, और ये इशू पहले ही डील हो चुका है वहाँ पर, तो आप यहाँ पर कंप्लेन नहीं कर सकते ombudsman को, लोकपाल को कंप्लेन आप तब नहीं कर सकते हो। चौथा केस कब बनता है जब आप नहीं कंप्लेन कर सकते हो, जब आपने एक साल के अंदर जब तक आपको रिसीप्ट मिली है from the receipt of reply of bank और no reply from bank. For example, आपने कंप्लेन करी, एक महीने तक आपके पास कोई भी रिप्लाई नहीं आया, तो एक महीने के बाद आप लायबल हो जाते हो, ठीक है, कि आप कंप्लेन कर सकते हो ombudsman को। लेकिन अगर आपने एक महीने के बाद आपने कोई वो नहीं करा है या फिर बैंक का रिप्लाई नहीं आया है, राइट, या फिर बैंक से कोई रिप्लाई आ चुका है जो आपको सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगता और उसके एक साल तक आप कंप्लेन नहीं करते हो, तो भी आपकी ये कंप्लेन कंसीडर नहीं होगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आज मैं कोई कंप्लेन करती हूँ, एक महीने के बाद मुझे रिप्लाई तो आ गया, लेकिन मैं उस रिप्लाई से सेटिस्फाइड नहीं हूँ, और उसके एक साल बाद, आज से एक साल बाद इसी दिन पे मेरा वो जो टेन्योर है वो ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद मैं ये कंप्लेन नहीं कर पाऊँगी लोकपाल को। ऑल राइट, I hope आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं।
How long does it take for an ombudsman to reply? देखिए नियरली uh, तीन महीने लग जाते हैं ombudsman को रिप्लाई करने में और आपके ग्रीवियंस को देखने में, but it's still likely to take us longer than ninety days to give an answer about a PPI complaint. जो आपकी पीपीआई कंप्लेंट है उसको आंसर करने में उनको 90 डेज़ भी लग जाते हैं, मतलब तीन महीने लगभग उनको लग जाते हैं। अदर टाइप्स ऑफ केसेस जो बड़े बड़े और केसेस होते हैं उसमें हो सकता है ombudsman को 90 डेज़ से ज़्यादा भी लग जाएं। ऑल राइट, चलिए यहाँ से ये आपसे पूछ सकते हैं, it is very important, current chairperson कौन है लोकपाल का? He is Pinaki Chandra Ghosh. You have to remember this, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। लोकपाल के पास ये पूरा पूरा राइट होता है कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट के उसमें इंक्वायर कर सके into the allegations of corruption against its public functionaries functionaries and matter connected to corruption. कि अगर कोई सेंट्रल गवर्नमेंट ने करप्शन करी है या फिर कोई भी पब्लिक फंक्शनरी में उनको लगता है कि कोई करप्शन हुई है तो इस मैटर में उसको देखने का पूरा पूरा हक है, अधिकार है लोकपाल को। All right, how can one file a complaint? तो मेरी इंग्लिश जो है वो बहुत ही गंदी हो चुकी है, ये देखिए क्या क्या स्पेलिंग लिखी हुई है मैंने। कैसे कोई कंप्लेन कर सकता है फाइल? सबसे पहला जो फाइल कर सकता है वो simply by writing on a plain paper. Simply एक प्लेन पेपर पे राइट करो और अपनी कंप्लेन लिख दो, ठीक है। दूसरा, ऑनलाइन कंप्लेन फाइल करके या फिर सीएमएस पोर्टल पे फाइल करके, जो आपके आरबीआई में W W W dot R B I dot O R G dot in जाके सीएमएस पोर्टल खोल के वहाँ पर आप कंप्लेन कर सकते हो या फिर ऑनलाइन फाइल कर सकते हो। तीसरा, डायरेक्ट ombudsman को ईमेल सेंड कर सकते हो। चौथा, if you have a agency a reasonable chance to resolve your complaint, you have given a agency a reasonable chance to resolve the complaint. So आपने दे दिया टाइम कि भाई मेरी कंप्लेन को रिजॉल्व कर दो, अपने बैंक्स को टाइम दे दिया, उन्होंने कंप्लेन रिजॉल्व नहीं करी आपकी, तो उस टाइम में आप क्या कर सकते हो, ये जो टोल फ्री नंबर है that is one eight double zero four five one five two four, इस पे कॉल कर सकते हो और अपनी कंप्लेन जो है वो दर्ज करा सकते हो। अब बात आती है कि ये तो पहले ही था, ये जो बैंकिंग ombudsman है ये तो पहले से ही आया है, 1995 में ये आया था, 2006 में ये अमेंड होके लागू हुआ है अच्छे से, 2017 में इसकी लास्ट अमेंडमेंट हुई है। तो फिर अभी मोदी जी ने इसको क्यों डिस्कस किया है? सी, पहले क्या होता था कि मान लो आप दिल्ली में काम करते हो, राइट, आप दिल्ली में काम करते हो और आपका जो बैंक है वो है मुंबई में। अब ऐसे केस में क्या होता था कि दिल्ली में जो रहता है वो बॉम्बे के ही OMBUDSMAN को लेटर लिख सकता था या फिर बॉम्बे के ही जो OMBUDSMAN है उसको कंप्लेन फ़ाइल कर सकता था, दिल्ली के OMBUDSMAN को कंप्लेन फ़ाइल नहीं कर सकता था। अभी क्या करा है इन्होंने, एक इस पूरे ही प्लेटफॉर्म को ऑनलाइन कर दिया है और ऑनलाइन करके एक इंटीग्रेटेड फॉर्म में कर दिया है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मैं अभी यहाँ पर बैठी हूँ तो मैं यहाँ से कंप्लेन कर सकती हूँ दिल्ली के भी को, और इसको मतलब एक प्रॉपर एक ही वो कर दिया है, that is one nation one platform. ठीक है, वन नेशन वन प्लेटफॉर्म ये कर दिया है मोदी जी ने। तो मेरा क्या होगा, मेरे को सिर्फ एक बटन होगा जहाँ पर कंप्लेन जो प्रेस करके मेरे को कंप्लेन करनी होगी, और उसके बाद में आगे उन लोगों का काम है कि वो उस कंप्लेन को कहाँ कैसे भेजते हैं। ऑल राइट, तो मेरा काम ये नहीं होगा कि मैं पहले मुंबई के उसको ईमेल एड्रेस भेजूँ OMBUDSMAN को। अब ये सब ख़त्म हो चुका है, अभी मैं किसी को भी कंप्लेन कर सकती हूँ घर बैठे बैठे कहीं से भी। तो मेरा ये दिल्ली मुंबई वाला चक्कर भी नहीं रहेगा। अगर मैं यहाँ हूँ, बैंक मेरा हैदराबाद में है और हैदराबाद में मुझे हैदराबाद के OMBUDSMAN को कंप्लेन करनी पड़े, तो ये सारा सिस्टम जो है वो ख़त्म हो चुका है। अब हम किसी को भी कंप्लेन कर सकते हैं अपने किसी भी इशू के लिए। इश्यूज़ मैंने आपको बता दी किस तरीके से छोटे छोटे इश्यूज़ आते हैं। कभी पेमेंट फेल हो जाए, चेक बाउंस हो जाए आपका और आप सेटिस्फाइड नहीं हो, तो ऐसे केस में आप कंप्लेन कर सकते हो। ऑल राइट, I hope आपको समझ में आया होगा कि ये वीडियो क्या थी और OMBUDSMAN क्या होते हैं, क्या काम होता है लोकपाल का। तो ये सब आपको समझ आ गया तो नोट्स बना लीजिए, दूसरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए जो भी आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट लगता है। जो भी मैंने क्वेश्चंस आपको बताए हैं इसमें इम्पोर्टेंट हैं, वो आप ज़रूर ज़रूर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Till then take care, good luck and keep studying.